अच्छा, अब कोल का इस्तेमाल क्या है? कोई डायरेक्ट अगर उसको लेके दीवार पे आपने नाम लिख दिया तो वो हो सकता है, उसकी पेंसिल बना दी वो हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर इस्तेमाल तो एक ही है, वो ये कि उसको जलाया जाए। बग़ैर कोल के जलाए बहुत ही कम ऐसी चीज़ें हैं जिसके इस्तेमाल। कुछ प्योरीफिकेशन, एयर प्योरीफिकेशन के लिए चारकोल होता है, जो कि इसका सरफेस बहुत ज़्यादा होता है ना, उसकी वजह से उस पर तमाम जितनी इम्प्योरिटीज़ हैं गैस के अंदर वो निकाल सकते हैं, लेकिन वो जो है वो बहुत कम है, बहुत थोड़ा है वो इस्तेमाल। जो ज़्यादातर जो 99.99% कह लें, वो तेल का <laughs> इस्तेमाल सिर्फ ये है कि उसको जलाया जाए। जलने से क्या होगा? यकीनन जो जितनी जिसकी बाय प्रोडक्ट है, सबसे बड़ी बाय प्रोडक्ट जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड होगी, और बाकी तफसील मैं आपको बता दूं कि उसके जलाने से क्या क्या नुकसानात होते हैं। तो ये तो अब आप बहुत बड़ी बात है आजकल जो ग्लोबल वार्मिंग की वगैरह सब कार्बन डाइऑक्साइड से रिलेटेड, तो इस वजह से कोल पे इतनी ज़्यादा इतना ज़्यादा अताब आया हुआ है कि जितनी जगह हैं वो आपने देखा कि काफ़ी जगह उनकी इस्तेमाल, उनकी प्रोडक्शन, सारा यूज़ वगैरह सब कम होता जा रहा है। बाज़ जगह हैं जैसे चाइना है, पाकिस्तान है और कुछ ऐसी जगह इंडिया है जहाँ पे अभी तक के इसका इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, लेकिन जहाँ जहाँ तक के ये इन्वायरमेंटल कॉन्शियसनेस बढ़ती जा रही है उसकी वजह से इसका इस्तेमाल कम होता जा रहा है। तो इस सेक्शन में हम देखेंगे कि कोल को जलाने से, कोयले को जलाने से क्या इन्वायरमेंटल पे, इन्वायरमेंट पे क्या क्या अफेक्ट पड़ता है। ये किसी चीज़ की बिजली की, फॉर एग्जांपल बिजली बनती है ज़्यादातर कोयल कोयला जलाने से ना पाकिस्तान में, ज़्यादातर तो नहीं लेकिन काफ़ी हद तक के, तो वो बिजली की कीमत में क्या इन्वायरमेंटल प्रोसेस कॉस्ट अटैच्ड है जो जो नुकसान पहुंचा रही है हमारी हवा हवा को, वो ज़्यादातर जगह नहीं है। तो हम देखेंगे लेवलाइज कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बाद में जब बात करेंगे कि इसमें अगर आप इन्वायरमेंटल कॉस्ट ऐड करें तो कितनी बड़ी, अभी तो बहुत कहते हैं जी कोयले से तो इतनी आसानी से हो जाती है, बहुत चीप है। चीप इस वजह से कि वो उसको हम इंक्लूड नहीं कर रहे हैं उसकी एक्चुअल कॉस्ट, इन्वायरमेंट की जो कॉस्ट है, क्योंकि इन्वायरमेंट की कॉस्ट जो है वो इन्फिनिटी है, इन्फिनिटी जो कि कोई है नहीं उसकी हद। उसकी वजह मैं आपको बता दूंगा एक जगह जाके कि क्यों इन्फिनिटी हो जाती है। तो बहरहाल ये अभी जो ख़ास चीदा चीदा बातें जो है ना वो ये देख लेते हैं कि इसमें क्या है। सबसे बड़ी एक चीज़ है मरकरी। हालांकि मरकरी का क्या ताल्लुक है, और मरकरी हर कोयले में नहीं होती बाय the way, geographically जहाँ पे कभी किसी जगह कम होती है, किसी की जगह ज़्यादा होती है। ये तो हर चीज़ में होती है, तेल में भी हो जाएगी कभी कभी, किसी में भी हो जाएगी। कोयले में चूँकि सॉलिड है उसमें से ज़्यादा हो जाती है। तो मरकरी जो है वो न्यूरो टॉक्सिन है, वो आपके दिमाग में असर करता है। तो ये अगर आप कोयले को जलाएंगे, जितनी मरकरी निकलेगी हवा में जाएगी, किसी ने भी सांस ली तो उसको प्रॉब्लम वो हो जाती है। तो एक सबसे बड़ी वो जो न्यूरोटॉक्सिन प्रॉपर्टी है ना मरकरी की, उसकी वजह से ये है। सल्फ़र है, अब ज़मीन के अंदर है ना, तो सल्फ़र तो हर जगह है, जितनी भी, हालांकि प्लांट से हमको मिली ही ये चीज़ें, लेकिन प्लांट के अलावा भी वहाँ तो एनिमल जानवर भी थे ना, मतलब मछलियाँ थीं, मगरमच्छ थे, मेंढकें थीं, सारी चीज़ें थीं। उनकी बोन्स में क्या होता है, फॉस्फोरस होता है, सल्फ़र होता है, सारी चीज़ें वो जब वो जमा होता है तो वो कोयले में भी आ जाता है। हालांकि वो कोयला उसका ओरिजिन नहीं है, लेकिन चूंकि वो आसपास हैं तो उसके अंदर यकीनन हो जाती है। तो हर जगह कोयले में सल्फ़र का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है। अमेरिका में जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है ना कोयले में, वो ये सल्फ़र का है। इतना बड़ा प्रॉब्लम है कि जब वो निकालते हैं ना तो सारे कोयले को, आप अंदाज़ा करें कितने टन कोयला निकलता होगा डेली हिसाब से, सारे कोयले को धोना पड़ता है। सिर्फ पानी से धोने से वो सल्फ़र उसमें डिज़ोल्व हो जाता है जो निकल के आ जाता है। अब वो जो निकल के आएगा उसका क्या करेंगे, वो एक अलग कहानी है, एनवायरमेंटल कहानी वो भी है। लेकिन बहुत ज़्यादा सल्फ़र प्रॉब्लम यहाँ पे होता है। कुछ जगह ऐसी है जहाँ पे नहीं होता, आ, लेकिन ज़्यादातर जगह ऐसी है जहाँ पे सल्फ़र यकीनन उसके अंदर हो जाता है। अब सल्फ़र को अगर जलाएंगे तो क्या होगा, ऑक्सीजन के अंदर जलेगा ना, उससे सल्फ़र डाइऑक्साइड बनेगी। सल्फ़र डाइऑक्साइड को पानी में मिला दें, सल्फ़र डाइऑक्साइड ऊपर गई हवा में, बारिश हुई, सल्फ़र डाइऑक्साइड पानी मिल के क्या बना, सल्फ्यूरिक एसिड। सल्फ्यूरिक एसिड तो बहुत तेज़ वो होता है ना एसिड, तो उसको अगर आपकी किसी बिल्डिंग विल्डिंग पे पड़ा, दरख्तों पे पड़ा, वो सब जल जाते हैं। तो ये एसिड रेन तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड, ये सारे उसके कंपोनेंट्स हैं। तो एक वो बहुत बड़ा है, वो पूरा एक हमारा एक चैप्टर है जो आगे जाके हम उसको समझाएंगे। नाइट्रस ऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड की मज़ेदार कहानी है कि नाइट्रोजन जो है वो कोयले में नहीं होती बिल्कुल, लेकिन कोयलों को जलाते कैसे हैं हम? ऑक्सीजन से तो नहीं जलाते, कोयले को तो एयर से जलाते हैं, और एयर में जो सत्तर फीसद है वो एयर नाइट्रोजन है। तो वो नाइट्रोजन जब एयर के साथ आती है और कोयले के साथ मिलकर जलती है तो नाइट्रोजन नाइट्रोजन ऑक्सीडाइज होकर नाइट्रस ऑक्साइड बनती है। ऊपर जाती है हवा में, पानी मिलता है, नाइट्रिक एसिड या उसके करीब की चीज़, तो वो फिर वही एसिड रेन वाला प्रॉब्लम जो सल्फर डाइऑक्साइड वाला प्रॉब्लम था। तो ये दो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। उसके अलावा ये जो स्मॉग का मसला होता है, जो कि नाइट्रस ऑक्साइड, ओजोन और जो फ्यूम्स होते हैं ना पेट्रोल के, जो कि कारें वगैरह जो चलती हैं, बड़े बड़े शहरों में बहुत बड़ा मसला होता है, लाहौर में भी है, कराची में भी है, और एल ए वगैरह इस किस्म की बड़ी बड़े मेट्रोपॉलिटन सिटी के अंदर जो एग्जॉस्ट, नाइट्रस ऑक्साइड और जो एग्जॉस्ट में क्या होता है, वो जो गैसोलीन जो बर्न नहीं होती ना, जो पेट्रोल पूरी तरीके से इस्तेमाल नहीं होता, वो नाइट्रस ऑक्साइड के मिलके एक कंपाउंड बनाता है पी ए एन, वो बहुत ही ख़तरनाक होता है आपकी सांस के लिए। तमाम सांसों के मसाइल, खांसी जो होना शुरू हो जाती है, और बहुत जो छोटे बच्चे होते हैं, जो बड़े लोग होते हैं, उनको तो काफ़ी घर में रहना पड़ता है अगर इस किस्म की चीज़ें हो जाए, नाइट्रस ऑक्साइड ज़्यादा हो जाए तो वो नाइट्रस ऑक्साइड की एक बड़ा प्रॉब्लम है। उसके लिए भी बात करेंगे जब हम एयर क्वालिटी की बात करेंगे। और कार्बन डाइऑक्साइड सबसे बड़ा <laughs> खेल, जो पूरी ग्लोबल वार्मिंग का जो कहानी है वो सारी कार्बन डाइऑक्साइड से है। वो कार्बन को तो जलाएंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड तो होगी, उसके बगैर तो काम नहीं चलता। तो एक सबसे बड़ा पोल्यूटेंट वो हो जाता है। अब ये इस इस चार्ट का मकसद ये है कि आपको बताएं कि ये जो गैस है, पेट्रोल है, कोल है, ये तीन चीज़ें बीच की जो हैं उनका रिलेटिवली उनका पोल्यूशन कितना होता है, और उसको कंपेयर करें हाइड्रोजन से जिसमें कोई कार्बन नहीं होती, और या एथेनॉल से। एथेनॉल का मतलब है कि गैसोलीन लिया, पेट्रोल लिया और उसके अंदर बायोडीजल या बायो पेट्रोल, जैसे आ, आ, गन्ने के अरक से बना या शक्कर से बना या किसी तरीके से बना के उसको मिला दें एथेनॉल, और फिर उसका देखें क्या अफेक्ट पड़ता है। तो वो देखें इसके अंदर ये एनर्जी कंटेंट को पहले पहले तो ये देख लें कि उसमें हाइड्रोजन और कार्बन का रेशियो कितना है। गैस में फोर टू वन, जैसे मैंने बताया ना, सी एच फोर, चार हाइड्रोजन और एक कार्बन, तो फोर टू वन हो गया। पेट्रोलियम गैसोलीन का टू टू वन, वो तो आप लंबी कहानी है ना, वो पेंट पेंटेन, हेक्सेन, हेप्टेन, ऑक्टेन, ये चार चीज़ें, चार लिक्विड जो रिफाइनरी से निकलते हैं उसको मिल के पेट्रोल बनता है। तो एवरेज टू टू वन, दो गुना हाइड्रोजन और एक कार्बन, कार्बन का रेशियो ज़्यादा हो गया। अब कोल के अंदर आप देखें तो बिल्कुल वन टू वन, कोल तो सारे के सारा कार्बन है, तो पूरा कार्बन उसके अंदर चलेगा तो सारा के सारा कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगी। और एथेनॉल जो है वो थ्री टू वन। अब उसके एनर्जी कंटेंट, कितनी एनर्जी मिलती है उससे, हाइड्रोजन का देखें आप कितना नंबर कितना ज़्यादा है, लेकिन वो हाइड्रोजन की कहानी बिल्कुल ही मुख्तलिफ है। पूरी हाइड्रोजन इकोनॉमी जो किसी आगे सेक्शन में जाके आपको समझाएंगे क्या होता है और उसको कैसे निकालते हैं। हाइड्रोजन कोई आम तौर पे अवेलेबल नहीं है, उसको बनाना पड़ता है। और वो बाकी देखें, उसको कंपेयर कर लें तो गैस जो है वो सबसे ऊपर आ रही है। तो हाइड्रोजन और कार्बन का जो है वो रेशो उसमें ज़्यादा है हाइड्रोजन टू कार्बन, इसका मतलब कार्बन उसमें कम है, और कार्बन डाइऑक्साइड जो रिलीज़ है वो सबसे कम है 1.2 अगर हाइड्रोजन को निकाल दें। इसका मतलब आपको एनर्जी भी मिलेगी और इतना ज़्यादा पोल्यूशन भी नहीं मिलेगा। इसकी वजह से गैस जो है, मैथेन जो है, एल एन जी या कोई भी किस्म की गैस जो इस्तेमाल होती है, उसका एनवायरनमेंट पे सबसे कम अफेक्ट पड़ता है। बाकी पेट्रोल का, कोल का, दोनों का उससे आगे बढ़ता जाता है। तो इसका जो ये इन्वायरमेंटल कॉन्सिक्वेंसेस है ना, ये जो अब लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सेंसिटाइज हो रहे हैं इस सिलसिले के अंदर, तो उसकी वजह से जितना भी फ्यूचर प्लानिंग है उस पर अफेक्ट काफ़ी पड़ा है। लोगों ने सोचना शुरू किया है कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से इतनी सारी परेशानी हो रही है, दो हज़ार बाईस के अंदर पाकिस्तान के अंदर एक तिहाई पाकिस्तान डूब गया था, वो सारा ग्लोबल वार्मिंग का चक्कर है। तो अब क्या किया जाए आगे जाके, तो अब उसकी प्लानिंग का इफेक्ट देखें इस चार्ट के ऊपर। ये वो चार्ट है कि जिसके अंदर जो आगे जाके जितने भी एनर्जी सोर्सेज आ रहे हैं ना, कितने प्लांट लगाए जा रहे हैं, उनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे कैसे हो रहा है। अब वो कोल वाले प्लांट का देखें वो कहाँ से शुरू हो रहा है और आखिर में जाके उसका नंबर क्या है। तो इसका मतलब सारे प्लांट के नंबर जो हैं वो कम होते जा रहे हैं। इसका मतलब कोल पे डिपेंडेंस एनर्जी की कम होती जा रही है, जो कि बहुत अच्छी बात है। ये ग्लोबल है, अगर आप उसको सिर्फ चाइना के देखेंगे तो वो कुछ तस्वीर बिल्कुल मुख्तलिफ नज़र आएगी। लेकिन नेचुरल गैस का देखें कितना बढ़ गया है उसका, जितना कम हुआ है कोल का वो नेचुरल गैस का उतना ज़्यादा बढ़ गया है। सिर्फ न्यूक्लियर ऐसा है जो कि कम हो जाना चाहिए था, क्योंकि न्यूक्लियर की कॉस्ट बहुत ज़्यादा हो गई है, उसकी इन्वायरमेंटल कॉस्ट है, डिस्पोजल कॉस्ट है, सारी चीज़ें कॉस्ट है, न्यूक्लियर की कॉस्ट बहुत ज़्यादा हो गई है। लेकिन सिर्फ इस इस वजह से वो नहीं हुआ ख़त्म कि ये एनर्जी क्राइसिस आ गई थी एकदम से, तेल के प्राइसेस बहुत बढ़ गई थी, तो लोगों ने कहा अभी थोड़ा सा रुक जाते हैं न्यूक्लियर के ऊपर, बाद में देखेंगे कि न्यूक्लियर को बिल्कुल ख़त्म कर जा कर देना चाहिए कि नहीं। कुछ कंट्रीज़ जैसे जर्मनी है, जापान ने, उन, उन्होंने कहा कि बिल्कुल ख़त्म, अब अब जो मज़ीद प्लांट लगाएंगे उसमें कोई न्यूक्लियर पावर प्लांट नहीं लगेगा। लेकिन उसकी वजह से फिर उन्होंने गैस पे आना शुरू किया है, तो फिर वो थोड़ा सा और इन्वायरमेंटल इशू हो गया है। लेकिन बहरहाल न्यूक्लियर चल रहा है अभी तक के उसी तौर जैसे पहले दौड़ा था उसी तरह अभी तक भाग रहा है। लेकिन जो कोल है वो कम होना शुरू हो गया है और गैस जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा होनी शुरू हो गई है। तो इसका मतलब ये जो इन्वायरमेंटल कॉन्शसनेस कॉन्शसनेस जो आई है ना लोगों के अंदर, उससे कम अज़ कम इतना फ़र्क ज़रूर पड़ा है कि उनकी जो सोच है मुस्तकबिल की वो थोड़ी सी चेंज हो गई कि किस तरह का पावर इस्तेमाल करना चाहिए।